जय हिंद साथियों, मैं raजीव चौहान आप सभी का स्वागत करता हूं अपने इस प्लेटफॉर्म पे। आज हम एक नया विषय लेके आए हैं, जो विषय है भारत और चीन का युद्ध 1962। भारत के इंडिपेंडेंट इतिहास में, जो कि ग्लोरियस इतिहास रहा है, हमने युद्ध ढेर सारे युद्ध लड़े और सब युद्ध जीता, लेकिन ये एक युद्ध ऐसा है जो कि एक ब्लैक स्पॉट है इंडिया का ग्लोरियस हिस्ट्री पे। ब्लैक स्पॉट इसीलिए है क्योंकि भारत को इस वक्त 1962 में, में रिवर्सल फेस करना पड़ा था, डिफीट फेस करना पड़ा था। आखिर ये डिफीट क्यों फेस करना पड़ा भारत को, जब इतनी ताकतवर सेना थी? और इंडिया के पहले field marshal 5 star general, general Manekshaw ने कहा कि 1962 वॉर एक लीडरशिप फेलियर था नेहरू जी का, 1962 वॉर एक मिलिट्री फेलियर था इंडिया का। ये मैं नहीं कह रहा, मानिकशॉ खुद कह रहे हैं, जो सबसे ज्यादा रेस्पेक्टेड आर्मी जनरल में से एक हुए हैं। तो आखिर उन्होंने ऐसा क्यों कहा? बहुत इसको इतिहासकार कहते हैं हिमालयन ब्लंडर। तो आखिर ये हिमालयन ब्लंडर क्या है और क्यों हुआ? तो इसी विषय पे हम चर्चा करने के लिए आज आपके सामने मौजूद हैं और हम डिटेल में बात करेंगे इन सब चीजों के बारे में। और हम पहले ही आपको बता दें, ये विषय बड़ा लंबा है, बहुत कॉम्प्लेक्स है, बहुत सारे स्टोरीज इसमें इन्वॉल्व है, तो हम इसको एक ही, आ, एपिसोड में नहीं खत्म करेंगे, हम इसे 3 एपिसोड में टोटल खत्म करेंगे, पूरी जानकारी आपको देंगे वन बाय वन। तो एक चीज मैं आपको पहले ही बता दूं दोस्तों कि भारत का एक इतिहास रहा है, भारत हिस्टोरिकली नॉन एग्रेसर कंट्री रहा है। किसी और पे हम हमला नहीं करते, हम पे हमला कोई अगर करता है तो उ-, उस सिचुएशन में हम उसका अगेंस्ट में युद्ध करते हैं पूरी ताकत से, चाहे वो पाकिस्तान के केस ले लो, चाइना के केस लो, या इतिहास के गलियारे में चले जाइए आप। सम्राट अशोक चाहते तो श्रीलंका पे आक्रमण करके श्रीलंका को जीत सकते थे वो, लेकिन उन्होंने ऐसा बिल्कुल नहीं किया। <clears throat> उन्होंने अपने बच्चे को भेजा, अपने, अ, जो मॉन्क थे, बुद्धिस्ट मॉन्क थे, उनको भेजा, बोला जाओ लोगों का दिल जीत के आओ, बताओ कि तुमने क्या सीखा है। तलवार से तो बहुत सम्राट जीतते हैं, लेकिन वैल्यू से सम्राट जीतने वाले कम हुए हैं। तो भारत ऐसा भूमि है, भारत ऐसा, अ, भूमि है, किसी पे थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स हो गए लेकिन आक्रमण किसी पे नहीं किया। तो बहुत बड़ा बात है ये चीज, और इसका फायदा उठा के हमारे देश पे, हमारे मुल्क पे बार-बार हमला हुआ है, चाहे वो मिडिल ईस्ट से हो या चाइना से हो या पाकिस्तान से हो, कहीं से भी हो, हिस्टोरिकली देखेंगे तो हमला ही हमला हुआ है। तो हम इसी चीज के बारे में चर्चा करेंगे, 1962 वॉर। तो सबसे पहले पहली बात मित्रों कि वॉर होता क्यों है, युद्ध एक कंट्री दूसरे कंट्री से क्यों लड़ता है। तो आमतौर पे अगर देखा जाए मॉडर्न डे में तो तीन कारण है, उन तीन कारणों से युद्ध होता है। और युद्ध जो भी हुआ है आप पिछले सौ साल में अगर देखें तो वो है। पहला चीज एक आइडियोलॉजिकल कारण होता है, जो कि मेरा आइडियोलॉजी अलग, आपका आइडियोलॉजी अलग, तो युद्ध होने का संभावना बहुत बढ़ जाता है। दूसरा कारण कि आपका जो एक कंट्री है उसका पॉलिसी है एक्सपेंशनिस्ट, कि हम पूरा साम्राज्य स्थापित करें, बड़े बड़े जो भूमि का टुकड़ा वो क्या करे, अपने अंदर ले ले, जो, जो कि हिटलर करता था कि पोलैंड पे आक्रमण किया, सब पे आक्रमण किया, वो अपना क्षेत्र को बढ़ा रहा था, एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी कहते हैं उसको। और तीसरा जो आमतौर पर युद्ध होता है वो बॉर्डर को लेके होता है, ठीक है। बॉर्डर जो है वो जब सही तरीके से डिमार्केटेड नहीं रहता है कि ये क्षेत्र आपका, ये क्षेत्र मेरा, तब युद्ध होने का चांसेस बहुत बढ़ जाता है। तो ये मोस्टली देखा जाता है कि तीन कारण होता है जिसके कारण की आमतौर पे युद्ध होता है। एक और कारण जो मॉडर्न डे में कह सकते हैं कि एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस होता है, कि जो मैं मान के चलता हूं कि ये एक एरिया मेरा अपना इन्फ्लुएंस का है, कैचमेंट एरिया मेरा है, जो कि किसी और सोवरेन कंट्री हो, लेकिन हम मान के चलते हैं कि एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस मेरा है, उस वो अगर विपरीत दिशा में जाने लगता है जो हमारा सिक्योरिटी को थ्रेट करता है, तो वहां पे भी वॉर होता है, जिसका कि एग्जांपल यूक्रेन और रशिया है, ठीक है। तो चलिए मित्रों, अब ये हमने तो आपको बता दिया कि चार तरह का, चार बाय एंड लार्ज कारण है, लेकिन इसमें से भारत किस 1962 में जो वॉर हुआ वो किस श्रेणी में आता है, किस क्लास में आता है। तो इंडिया और चाइना का जो 1962 वॉर था वो बॉर्डर डिस्प्यूट के क्लास में आता है, तो हमारा बॉर्डर पे डिस्प्यूट था। तो इस खंड में हम बॉर्डर का क्या मामला रहा है, भारत ने चीन को कैसे दोस्त माना, अपना समझा, और चीन ने हमारे पीठ पीछे जो हमला किया, तो इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो हमने जो पहला चीज कहा आपको कि ये बॉर्डर डिस्प्यूट है, तो बॉर्डर डिस्प्यूट क्या है, क्या-क्या मामला है, उसको समझते हैं। तो देखिए, चीन इस साइड, भारत इस साइड, ठीक है। ये दो क्षेत्र है, ये अरुणाचल प्रदेश का क्षेत्र, उस समय नेफा कहा जाता था इसको, नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी, ठीक है। और ये एक क्षेत्र, ठीक है, लद्दाख का अक्साई चिन रीजन, यहां पे बॉर्डर का मेजर डिस्प्यूट्स है। चाइना कहता है कि ये वाला क्षेत्र हमारा है, ये तिब्बत का पार्ट है, तिब्बत हमारा है, तो अरुणाचल प्रदेश का तवांग का एरिया हमारा है। कभी-कभी तो पूरा का पूरा नेफा को कहता है, जो अरुणाचल प्रदेश आज के डेट में है, वो कहता है कि हमारा है। सिमिलरली अक्साई चीन का जो ये रीजन है उसको भी चाइना क्या कह-, कहता है कि हमारा है। तो ये जो धारणा कहां से आया, चाइना ये विचारधारा अब क्यों नहीं कहता है कि भाई ये वाला क्षेत्र भी हमारा है, ये वाला क्षेत्र भी हमारा है, ठीक है, ये और भी जो बॉर्डर जितने भी हमारे यहां पे लग रहे हैं चाइना के साथ, उनको क्यों नहीं कहता है, इन्हीं को क्यों कहता है? वो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है जो हमें समझना है, ठीक है। तो हम वन बाय वन हर चीज को समझेंगे। अब देखिए, जो पहले ब्रिटिश के जमाने में जाते हैं, जब ब्रितानिया हुकूमत हमारे यहां पे था तो उस टाइम में क्या सिचुएशन था, तो याद रखिए चाइना फुल्ली कंसोलिडेटेड जो आज के डेट में आपको दिख रहा है वैसा कभी नहीं था। चाइना कुछ ऐसा दिखता था, ठीक है, भारत हो गया ये, ठीक है, और चाइना हमारा कुछ इस तरह का दिखता था। और ये जो लाल कलर है ये मेजरली यहां पे जो डायनेस्टी जो रूल करता था उसका नाम था क्विन डायनेस्टी। क्विन डायनेस्टी यहां पे रूल करते थे। इधर हो गया रशिया, ये मंगोलिया अलग, साउथ मंगोलिया अलग, मंचूरिया अलग, तिब्बत अलग, और ईस्ट तुर्किस्तान भी इसको कहते थे या इसको सिंग सिंगचियांग रीजन भी हम कहते हैं। वहां पे आ, जो ये, ये उस जमाने का मैप है। तो उस टाइम में क्या था, चीन आज का जो कंसोलिडेटेड चीन दिख रहा है वैसा नहीं था। क्विन डायनेस्टी मेजर डायनेस्टी था जो कि राज करता था, ये लाल कलर वाला है। तो अब देखिए विवाद कहां से शुरू हुआ। विवाद यहां से शुरू हुआ कि जो क्विन डायनेस्टी था उस टाइम में वो ऊपर थे और ये सब सेमी ऑटोनोमस ऑटोनोमस रीजन था अपना, सिंगचेंग रीजन इसको ही कहते हैं, फाइन। लेकिन उसमें क्या हुआ कि कभी भी ब्रिटिश और क्वीन डायनेस्टी के बीच में ऐसा कोई समझौता नहीं हुआ जिससे कि क्लियर कट डिमार्केशन हो पाए कि बॉर्डर तुम्हारा यहां मेरा यहां। लेकिन 1960, सॉरी 1865 में ब्रिटिश को यह लगा कि अब समय आ गया है कि भाई साहब हम बॉर्डर को डिमार्केट करें। तो उन्होंने एक जॉनसन जो वहां के जो सर्वेयर जनरल थे, उन्होंने एक जो कार्टोलॉजिस्ट थे उनको बुलाया और कहा कि आप लाइन खींचो। तो उन्होंने लाइन खींचा उस टाइम में, उसका 1965 में रिपोर्ट सबमिट किया 1967 में, और उन्होंने ये जो दिख रहा है आपको, ओके, ये जो दिख रहा है दिस वन, ठीक है, ये जो दिख रहा है आपको, ये वाला लाइन को कहा कि ये लाइन भारत का बॉर्डर है, इंडिया का बॉर्डर है। कब? 1865 में। और ये लाइन सिर्फ ऐसे ही नहीं जाता है, ये भी मैं बता दूं, ये लाइन मोस्टली, ये जो लाइन है मोस्टली इस तरह से जाता था। तो यहां पे जो हमारे यहां पे जो किंगडम था, याद रखिए ये क्षेत्र चाइना का है, लेकिन हमने कभी जो जॉनसन लाइन है वो इस तरह से खींचा गया था और जॉनसन लाइन को माना गया कि भाई हां लाइन है। उस टाइम में यहां पे जो शासन करते थे, कहां पे? जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर एक प्रिंसली स्टेट था, डोगरा शासन, जो डोगरा वहां पे किंगडम था वो शासन करता था, हरि सिंह जिसके की सेकेंड लास्ट राजा हुए, फाइन। तो उनके लिए तो बड़ा अच्छा था कि बोले कि भैया इतना लंबा टेरिटरी मिल रहा है और क्या चाहिए, खुश थे वो।
ठीक है। अब दूसरा चीज ध्यान रखिएगा, यहीं पे एक चीज और समझिए, बहुत जगह लिखा रहता है कुछ और, मैं क्लैरिटी देता हूं आपको। तो इस इस वक्त ये थिंकिंग था कि भाई रशिया जो है वो एक मेजर कॉम्पिटिटर, रशियन एम्पायर जो है वो मेजर कॉम्पिटिटर ब्रिटिश एम्पायर का हो गया। और ये जो इलाका था सिंगचेंग रीजन का, जो ईस्ट तुर्किस्तान जो आपने लास्ट मैप में देखा, वो खतरे में था कि वहां से हो सकता है रशियन अटैक कर दे। तो बॉर्डर को डिलीनिएट करना बहुत जरूरी था, उसी के कारण से वो किया गया। और बाद में थोड़े दिन बाद क्या हो गया कि यहां पे सिंगचेंग रीजन हाईली डिस्टर्ब्ड हो गया, तो और खतरा बढ़ गया। और ये मैप बनाया तो गया था, ड्रॉ तो किया गया था, लेकिन बहुत साइंटिफिक मैप नहीं था, बहुत जगह बड़ा अनक्लैरिटी था। तो ये शासन जो डोगरा शासन थे, उन्होंने भी बोला कि भाई इसका कुछ करो तुम लोग। तो 1897 में 1897 में एक और व्यक्ति को लाया गया, उनको बोला कि ये जो जॉनसन मैप है उसको और साइंटिफिक बनाओ, ठीक है। तो साइंटिफिक, तो उनका नाम था अडे, अडे था। तो उन्होंने एक लाइन ड्रॉ किया, सेम ही लाइन है, लेकिन कहीं कहीं पे लेके कहीं पहाड़ कहीं कुछ था, तो उसमें बाइफर्केशन अच्छा किया। क्यों? क्योंकि वो एरिया से प्रोटेक्ट ज्यादा अच्छा से इस लैंड को किया जा सकता है अगर रशिया का अटैक हुआ तो। तो 1897 में आपको अडेक जॉनसन लाइन खींचा गया, वो सेम लाइन था, थोड़ा बहुत ऑल्टरकेशन जॉनसन लाइन जो था उसी का। लेकिन 1899 में एक और कमेटी गठन किया गया, मैकार्थे मैकडोनल्ड कमेटी, ठीक है। उन्होंने एक और लाइन यहां पे खींचा, वो लाइन कौन सा था वो भी मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। वो लाइन था आपका मैकार्थे लाइन, ये लाइन है, ये लाइन है, जॉनसन लाइन ये हुआ और मैकार्थे लाइन ये हुआ, ठीक है। तो ये खींचा, तो मतलब इतना जो ब्रिटिश हुकूमत ने मान लिया कि ये जो पोर्शन है वो किसका है, सिंगचियांग रीजन का, चाइनीज रीजन का है। और ये जो है जॉनसन लाइन में पहले माना गया था कि ये है, ठीक है। तो ये पोजीशन के कारण से कंफ्यूजन बहुत ज्यादा हो गया है कि हम मैकार्थे लाइन को माने या जॉनसन लाइन को माने, ठीक है। अब चाइना का स्टैंड इंडिपेंडेंस से पहले कैसा रहा है वो भी हम जान लेते हैं। तो चाइना ने 1893 में 1893 में सेंट पीटर्सबर्ग रशिया में एक बहुत high level officer, military officer को भेजा और भेजा, वहां पे मैप सबमिट किया गया था। तो जो मैप सबमिट किया गया था वो मैप जो था रिकॉग्नाइज करता था जॉनसन लाइन को, इस लाइन को नहीं रिकॉग्नाइज किया। उसके बाद जब वहां पे इंटरनल डिस्टरबेंस शुरू हो गया, बहुत सारा शुरू हुआ, सिविल वॉर शुरू हो गया चाइना में। तो वहां पे ध्यान रखिएगा, वहां पे भी क्वीन, वहां पे जो यूनिवर्सिटी था पेकिंग यूनिवर्सिटी, उन्होंने एक एटलस जारी किया था। वो एटलस भी कहता था कि हाँ, ये जो जॉनसन लाइन है वो लेजिटिमेट लाइन है किस चीज का, इंडिया और चाइना के बीच में डिवीजन का। ठीक है, तो हमारा अभी का पोजीशन क्या है कि हमने पहले ड्रॉ किया ये लाइन ब्रिटिश जॉनसन लाइन, उसके बाद मैकार्थे लाइन कर दिया, ठीक है, और उसके बाद चाइना का एंगल देखे तो वो जॉनसन लाइन को ही रिकॉग्नाइज कर रहा है इंडिपेंडेंस से पहले, ठीक है। तो यहां पे कंफ्यूजन था बहुत सारा इस चीज को लेके कि कौन सा लाइन है। तो भारत जब इंडिपेंडेंट हुआ तो क्या किया, तो भारत जब इंडिपेंडेंट हुआ, ये डोगरा किंगडम का था, ठीक है, आप देख सकते हैं कि ये उसका मैप इंडिया का आपको ऐसा दिखेगा, यहां से ऐसा दिखेगा, लेकिन ये वाला जो पोर्शन है उसके बारे में क्या हुआ थोड़ी देर में बताएंगे, ठीक है। चलिए, उससे पहले जबकि 1947 में आते हैं, उससे पहले ब्रिटिश हुकूमत और उस टाइम में जो तिब्बत जो था एक ऑटोनोमस रीजन था, तो उसके बीच में समझौता हुआ। समझौता में चाइना का कोई रोल नहीं था, क्योंकि सच बात तो यह है कि तिब्बत चाइना के अंडर में था ही नहीं, तो हम चाइना से कैसे साइन करेंगे। तो एक साइन हुआ अग्रीमेंट जिसको बोलते हैं मैकमोहन लाइन। तो ये मैकमोहन लाइन खींचा गया अरुणाचल प्रदेश में, जिसको कि चाइना रिकॉग्नाइज नहीं करता है, ठीक है। क्या कहता है चाइना? कहता है कि भारत तिब्बत से अग्रीमेंट किया था, ब्रिटिश हुकूमत तिब्बत से अग्रीमेंट किया था, ब्रिटिश हुकूमत ने चाइना से अग्रीमेंट नहीं किया। लेकिन उन गधों चाइना को पता नहीं है कि उस टाइम में पता है लेकिन मानते नहीं है कि उस वक्त में, उस समय पे आपको चाइना था ही नहीं। ये 1914 का बात है, शिमला अग्रीमेंट के अंदर ये चीज साइन हुआ था, ठीक है। अब तिब्बत है तो तिब्बत से ही करोगे ना, चीन है ही नहीं तो चीन से कैसे करोगे? तो वो लोग कहते हैं कि हमसे नहीं किए, तो भाई तुमसे कैसे करे, तुम बॉर्डरिंग स्टेट थोड़ी थे, तिब्बत था। सेम चीज वहां पे अक्षय चीन में होता है। अक्षय चीन में क्या है कि वो लोग पहले इंडिपेंडेंस से पहले तक जो भी था वो Johnson line, Johnson line, Johnson line बोले, तीन चार ओकेजन पे ये चीज हुआ। और भारत जब 19 आजाद हुआ तो उसमें 1947 में उन्होंने कहा कि जॉनसन लाइन मेरा ओरिजिनल लाइन है। और एक चीज और बता दूं, ये तो कहा ही कि जॉनसन लाइन ये है, लेकिन जॉनसन लाइन जो है वो आपको सिर्फ यहीं से पास नहीं करता था, ये एरिया से भी पास करता था, ये जो एरिया है इससे भी पास करता था, वो इस तरह से कुछ बना हुआ था। लेकिन ये जो बीच का एरिया है, ध्यान रखिएगा, ये जो बीच का एरिया है, ये एरिया, ठीक है, इसको इंडिया ने बोला कि नहीं जॉनसन लाइन के अंदर ये आता है, लेकिन ये हम चाइना को मानते हैं कि ये सिंगचेंग प्रोविंस का रीजन है, हमारा नहीं है, हमारा हमने बॉर्डर खींच दिया ये तरीके से, ठीक है। अब 1948 में कश्मीर का विवाद शुरू हो गया। विवाद शुरू क्या हो गया, 47 में लड़ाई 47 48 में हुआ, और ये रीजन पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर हो गया। और यहां पे एक पोर्शन है, ठीक है, जो कि आप इस मैप में भी देख सकते हैं, ये जो पोर्शन है, ये वाला पोर्शन, ठीक है, ये पोर्शन 1963 में, ध्यान रखिएगा, 1963 में मैं इस पोर्शन का, इस पोर्शन पे आ, को पाकिस्तान ने दे दिया, किसको, चाइना को दे दिया। किस बेसिस पे, जॉनसन लाइन बेसिस पे, ठीक है, जॉनसन लाइन पे बेसिस पे चाइना को दे दिया, बोला ले जाओ भैया, ठीक है। उसी यही सब चीज के कारण से चाइना पाकिस्तान में बड़ा ही गहरा दोस्ती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और तो जब इंडिपेंडेंस हुआ तो उस टाइम पे पोजीशन था दो क्षेत्र दो डिफरेंट आइडिया, लेकिन चाइना का आइडिया क्लियर नहीं हुआ है। चाइना तो सिविल वॉर 1947 में लड़ रहा था, 49 में वो क्या हुआ कि People's Republic of China Mao Zedong के अंदर स्थापित हुआ और ताइवान वाला अलग हो गया, ठीक है। अब यहां पे समझने वाली बात है कि भारत ने चीन को कहा कि सर हम लोग जो है अच्छा दोस्ती करते हैं, तो उन्होंने कहा कि चलो भैया कोई दिक्कत नहीं है, दोस्ती करते हैं। इंडिया ने पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना को एक्सेप्ट किया, जबकि अमेरिका टाइप उनको एक, शुरू में इग्नोर कर रहे थे, नहीं मान्यता दे रहे थे, ताइवान को दे रहे थे, ठीक है। इंडिया ने उनका यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल वाला सीट था, उसके लिए भी सपोर्ट किया, ठीक है। उसके बाद जब तिब्बत इशू वहां पे शुरू हो गया 1950 में, तो भारत में ही समझौता हुआ, भारत में ही बातचीत के लिए तिब्बत के आदमी और चाइनीज ऑफिशियल भारत के निगोशिएट कर रहा था और ब्रिटिश निगोशिएट कर रहा था, दोनों के बीच में कि भाई कुछ सॉल्यूशन निकल जाए, लेकिन सॉल्यूशन निकल नहीं पाया। इस हद तक हमारा हमने मदद किया। और एक बहुत फेमस आप लोग सुनते होंगे पंचशील अग्रीमेंट, ठीक है, Panchsheel agreement for peaceful coexistence. तो ये साइन जवाहरलाल नेहरू और माओ से तुंग के बीच में हुआ कि परपिचुअल फ्रेंडशिप के लिए हम ये अग्रीमेंट साइन करते हैं, ठीक है। 1954 में ये अग्रीमेंट साइन हुआ, लेकिन चाइना तो चाइना है, और हमने इनफैक्ट उस टाइम में यह भी सपोर्ट किया कि उन्होंने वॉर शुरू कर दिया था, कहां पे, उन्होंने वॉर तिब्बत पे शुरू कर दिया कि तिब्बत को अपने में मिला लेते हैं। तो इंडिया ने उसमें भी सपोर्ट किया कि हाँ भाई तिब्बत जो है वन चाइना पॉलिसी, तिब्बत जो है आ, उनका पार्ट है, वो जो कर रहे हैं तो ठीक है, इतना हमने सपोर्ट किया। ध्यान रखिएगा, पंचशील एग्रीमेंट साइन किया। लेकिन चाइनीज चाइनीज होते हैं, उनसे बड़े धोखेबाज आपको शायद पाकिस्तानी भी नहीं होंगे, ठीक है। पंचशील एग्रीमेंट के बाद उन्होंने 1956-57 में क्या किया कि एक हाईवे बनाया, एक हाईवे बनाया, जो हाईवे ये आप देख सकते हैं इस तस्वीर में, ये हाईवे है, ये हाईवे, ठीक है, काराकोरम वाला। तो ये हाईवे उन्होंने क्या कर दिया, बनाया। ये इंडिया को पता ही नहीं था कि ये हाईवे बना दिया, उन्होंने इंफॉर्मेशन भी नहीं दिया। और तिब्बत रीजन को सिंगचेंग रीजन से कनेक्ट करके, तो अपना ही टेरिटरी में हाईवे बनाओगे ना, तुम दूसरे के टेरिटरी में तो हाईवे बना नहीं दोगे। इंडिया इसको अपना टेरिटरी मानता था। चीन वाला ने कुछ पहले बोला नहीं था, पहले तो जॉनसन लाइन जॉनसन लाइन करता रहा, और बाद में उन्होंने बोला कि मैकर्थे लाइन जो इधर है। तो इंडिया को पता ही नहीं चला, इंडिया का इंटेलिजेंस फेलियर। रोड बन गया पूरा एकदम शानदार, तब पता चला ओ माय गॉड रोड बना दिया इन लोगों ने तो, ठीक है। और उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद सिचुएशन और खराब हो गया, सिचुएशन और खराब हो गया कि ये वाला रीजन सिंगचेंग रीजन का है, इस, इस तुर्किस्तान जो था, ठीक है। उसके बाद 1959, 1959 में दूसरा ऑनस्लॉट चाइना ने किया कि तिब्बत इसको पूरी तरह से ले लेते हैं, ठीक है। तो दलाई लामा सीआईए के मदद से भाग गए वहां से, ठीक है, अरुणाचल के रास्ते होते हुए तेजपुर तक पहुंचे और भारत ने उनका स्वागत किया कि भाई कोई बात नहीं, रिफ्यूजी है, यहां पे आई, यहां पर रहिए, ठीक है। तो तिब्बत आज गवर्नमेंट इन एग्जाइल चलता है कहां से, हिमाचल प्रदेश, ठीक है, धर्मशाला से। तो हमने उसको ये किया और वहां पे हमें चाइना ने स्टर्न वार्निंग दिया कि ये भैया हमारा फ्यूजिटिव है, इसको वापस करो। इंडिया ने बोला कि नहीं, हमारा अपना भी एक धर्म है, हम इनको रखेंगे, ठीक है। और उसी साल 1959 में, उसी साल चाइना ने एक ऑफिशियल मैप रिलीज किया और उस मैप में पूरा का पूरा अरुणाचल प्रदेश, पूरा का पूरा अक्साई चिन, वो सबको कहा कि हमारा अपना पार्ट है। तो पहला धोखाबाजी कि तुमने हमें बिना खबर किए हुए रोड बना दिए हमारे टेरिटरी में। दूसरा चीज, हमारे को धमकी देते हो, हमने तुम्हें इतना मदद किया। और तीसरा चीज कि तुमने मैप रिलीज किया, जॉनसन जॉनसन बोलते बोलते ये हमारा इंडिया का जो अपना सोवरीन पार्ट है उसको कह रहे हो अपना है। तो नेहरू जी गुस्सा हो गए। नेहरू जी ने एक लेटर लिखा, किसको, वहां के प्रीमियर को, कि ये चीज नहीं बर्दाश्त हो गई, चीज नहीं। उन्होंने एंटरटेन नहीं किया, बिल्कुल एंटरटेन नहीं किया, ठीक है। उसके बाद 1960 में, 1960 में सिचुएशन खराब होने लगा दोनों के बीच में।
तो आ, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर आपको नेहरू और उस टाइम में जो वहां पे लीडर थे, ठीक है, वो थे जौ एन लाई। ये तस्वीर है जौ एन लाई का। तो जौ एन लाई के बीच में वार्ता हुआ, ठीक है, कि भाई बॉर्डर डिस्प्यूट को रिजॉल्व कर लेते हैं। लेकिन जो चाइनीज थे वो एकदम स्टर्न थे कि भैया हम नहीं छोड़ेंगे, हम नेफा को भी अपना मानते हैं, अक्साई चीन को भी अपना मानते हैं, ठीक है, नेफा में कम से कम हमें और तवांग डिस्ट्रिक्ट तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है, ये उनका था, और उधर अक्साई चीन हमें चाहिए, ये उनका था। इंडिया ने वो भी अग्री नहीं किया, अग्री करने वाला चीज नहीं था। और जब ये वार्ता जो था वो टूट गया, जब ये टॉक्स जो था फेल कर गया, तो इंडिया श्योर हो गया कि भाई चाइना कुछ ना कुछ गड़बड़ करने वाला है। तो इंडिया ने एक पॉलिसी लॉन्च किया जिसका नाम है फॉरवर्ड पॉलिसी। अब ये फॉरवर्ड पॉलिसी क्या है, क्यों इस फॉरवर्ड पॉलिसी का आर्मी ने विरोध किया था, इन सब चीजों के बारे में हम बात करेंगे नेक्स्ट जो एपिसोड आएगा उसमें। तब तक के लिए जय हिंद, थैंक यू।